नमस्कार बहुत स्वागत आप सभी का मैं हूँ आपके सार प्रतीक्षा सेल्पी विध हमारे नेताजी.com की यात्रा पहुंच चुकी है गुजरात जी हाँ गुजरात के अम्रेलीक से सांसद है नारायन भाई का छिडिया जी जो इस वक्त हमारे साथ मौझूद है उनसे बाचीत का सिलसला शुरू कर रहे है और इस कारिक्रम को आगे बढ़ा रहे है नराण जी बहुत स्वागत आपका तेंक्यू नराण जी सबसे पहले कोई भी प्रशंचक है तो वो जाना चाहेगा कि हमारे निता की प्रिष्ट भूमी कैसी है मेरी प्रिष्ट भूमी है एक मैं साधारन परिवार से आता हूं एक किसान का बेटा हूं और गुजरात के अमरेली डिस्टिक के सावरकूला तालोगा का सरकडिया गाहों है जो आज भी बहुत सोटा गाहो है के पांसो से जयादा हमारी जनाबध ही नहीं तरहाँ से में आता हूं और एक मेरा प्रिटाजी जो सोटे किसान यह इstr नरेंट जी विद्यार्थी जीवन आपका कैसा रहा है? लेकिन मैं इतना जरूर कहूँगा के पढ़ने की इच्छा बस्पन में बहुत थी मैं चेकलियर तक ही पढ़ा हूँ अच्छा पढ़ने का आगे भी बहुत मेरी इच्छा थी लेकिन जब में 18-19 साल का हुआ तो सबसे जादा माराद जो डिष्टी के मेरा तालो का है मेरा गा कर सेके तो में 18-19 साल से ही में सूर्थ चला गया जो डाइमंट के काम में जी और उसके पंद्रह सत्रह साल में डाइमंड मेरा उसके बाद में वापस गाउं आया क्यूंकि गाउं इसलिए मुझे आना पड़ा कमेरा फादर का एक्सपाइड हो गया मेरा फादर तो मैं तोटा डायमंट का कारखाना कोला और खेती भी संभाली और थोड़े थोड़े धिरा धिरे करके आगे बड़े हम वेवसाहे आपका यही रहा जिस तरीके से लॉट कर आये तो यानि विद्यार्थी जीवन बहुत लंबा नहीं रहा बहुत जल्दी पारिवारिक परिस्तित पर दोड़े मेरे सर प्यावे थी जिए जब में पढ़ाए करता था तब गाहों से मेरा तेसिल जो तालुकाया वह आठ किलूमेटर दूर बहुत जब मैं पढ़ाए कि अप्ड़ाए कि अग्में इस समय पे तो शीच दो नी चलता था प्रामरी में तो सात्वा धरण तो व संघर्ष का वक्त था विद्यार्थी जीवन बहुत संघर्ष वाला रहा है अपने विवसाय के संदर्भ में थोड़ी से जानकारी दीज़े नेरा तो ये पढ़ाए के तो यसा कुछ नहीं है दूसरा आगे तो यह ज्यादा तर खेति किया और उसके बाद डायमंड का चोटा जा कारखाना लगा और दिरे दिरे आगे बड़े और वैसे खेति करता रहा और डायमंड दोनों साथ में मिलकर काम करता रहा आप बड़े ते इसलिए जम्मदारी विशायद घर पे बहुत जादा थी आपके सिर्पेटी मेरा फातर और दो चोटे भाय थे उसकी पिशादे भी बाकी थी तो उसकी जम्मदारी भी बड़े होने के नाते तो जम्मदारी मेरी चप से ज्यादा आ गई थी बिलकुल नाराण जी का जीवन बहुत ही संघर्श वाला रहा है जिस तरीके से बता रहे हैं कि विद्यार्थी जीवन में भी काफी मुश्किलों का सामना करते हुए उन्होंने अपनी पढ़ाई की है और चूकि घर के सबसे बड़े रहे हैं इसलिए भी बड़ी जम्मदा चारियां रही हैं उनके ऊपर चोटे से ब्रेक के लिए रुक रहे हैं बाची जारी है बेहत दिल्चस बाचीत होगी नाराण जी से अगले सेग्मेंट्स में फॉरन लॉट रहे हुए आज तुमारे हाथ के पराठो ने तो मा की याद दिलाती है और लेकर आती हूँ हमारा इराद है यह है कि अगर आप एक सिलिंडर छोड़ते हो तो मैं वो सिलिंडर उस घर को देना चाहता हूँ जिसमें लकडी का चुला है और जिसके कारण पॉलूशन होता है और जिसके कारण उनके बच्चों को दुवे में पढ़ना पड़ता है और बीमारी का घर हो करने यह आप पड़ता है में यह अब आफ फोन में क्या कर रहे है कि अपनी अपनी सबसीडी गिर अपक कर रहा हूं अचानक क्यूं मैंने अपनी मां को लकडिया चुनते हुए जिगा है मेरे लिए खाना बनाते हुए दुए में अपनी आखे जलाते हुए देखा है मेरे गिविट अप करने से उन कई माओं को गैस कनेक्शन मिलेगा जो आज भी लकडी के चुले पर खाना बनाती है आप भी अपनी सबसीडी छोडने के लिए www.mylpg.in या www.giveitup.in पर लॉग इन करें पेट्रोलियम एवं प्राकृतिक गैस मंत्रा ले द्वारा जनहित में जारी स्वागत आप सभी का ब्रेक के बाद एक बार हम फिर हाजर हैं सेलफी विथ हमारे निताजी.com के इस कारिक्रम में नाराण जी हमारे साथ मौझूद हैं जो की गुजरात के अंब्रेली ते सांसत हैं और उनसे हम बादचीत कर रहे हैं पारिवारिक जीवन जिस तरीके से बता रहे हैं बड़ी जिम्मधारियों के साथ उन्होंने निभाया है बड़े भाई रहे हैं चार बहनों के बीच में तीन भाईयों के बीच में इसलिए भी जिम्मधारी और जादा बड़ी हो गई थी उनी से बाचीत का सिलसिला आगे बढ़ाते हैं नाराण जी बच्पन से जिस तरीकी का संघर्ष वाला आपका वक्त रहा है क्या कुछ तै किया था आपने राजनीती की ओर जाने के लिए यहार ने आपको आना था यह बच्पन से तेय था? या बाद में आपने ऐसा फैसला किया? मैं जब गाउं में था तो गाउं में जो गरीब लोग थे। उस पर में देखता था तो चोटा-चोटा जो कोई इशु था कि जोड़ी जोडिडी कोई बात थी तो उसका कोई देखने वाला सूनने वाला ने दिखता था तो सबसे पहले तो मेन आपए कर लिया तो प्रून को में पहुचा हूं शरपन से सांसत तक यह एक लंबी यात्रा है सरपन से सांसत तक 366 से तो यह मैंने सरपन से पासाल बहुत सही तरीके से मैं तो नहीं कह सकता है लेकिन लोगों ने मुझे इतना प्यार दिया और मुझे काम करने में बहुत अच्छा लगता था और उसके बाद जंसंग के जो मारे नेता है वाँ दिश्टिक के उसके संपर्क में आया क्यूंक सरपंग की एसे से में तालुका और तालुका से डिश्टिक तक लोगों के संकर्प में संपर्क में आया तो उसके साथ बातचित वी तो नाइन्टी नाइन्टी फाइव में जब मैं डायमंड का कार्खाना चला रहा था उसी समय जंशं के हमारे नेता है जो हमारे अमरे लि सिद्धी घर कारखाने पर आये और बोले कि आपको तो डिश्टिक पंचाय का सुना लगना है मैंने में राजनीती की नहीं है मैं कभी राजनीती में गया ही नहीं हूं मुझे तो यह आता ही नहीं है नाराण जी जिस तरीके से आप बता रहे हैं कि इच्छा नहीं थी सेवा की भाव जो थी वो शायद आपको राजनीती की और लेगी मैंने बोला ने कि यह जो छोटे लोगों के अगर चेवा करना है और चोटे लोगों तक में पहुंचना है तो एक सही दिशा में जाना है तो कोई सही पाल्टी के साथ एक प्लैटफॉर्म पे जाना पड़े और अंधामा वीजेपी के साथ हुए राजनीती में आने का प्रभू कारण आपको क्या लगता है? अगर लोगों के सेवा करने की मरशा है तब राजनीती वे आपके हिसाम से बिल्कुर्ट तो यहाना है बाकी अपने स्वार्थ के लिए या अगला सवाल जुड़ा हुआ है नारेंट जी क्या इन दिनों आपको नहीं लगता कि जीवको पारजन का जो जरिया वह राजनिती बन चुकी है खुद के लिए विक्तिकत स्वार्थ के लिए यह से बहुत से लोग होते हैं जो राधनेती के माध्यम से हमें लोग अपने स्वार्थ के लिए कुछ ने कुछ करते रहते हैं लेकिन मैं इतना सरुष सोचता हूं कि हमारी जो एवना है कि हमारी जो कार्य पद्धती है और आप आपके जो कारियोपतिती खास करके है, वो सबसे पहले, दूसरी पाल्टी में देखता हूं, तो पाल्टी सबसे बड़ा समझता है, लेकिन हमारी पाल्टी और हमारा पाल्टी के नेता, सबसे पहले राष्ट्र को देश को मानता है, उसके बाद पाल्टी को मानते हैं, उसके इसलिए मैं भाज़नीती के साथ जुड़ा हूँ और भाज़नीती का अर्थ से निकलता है बिल्कुल नराइंट जी अगर राजनीती के माध्यम से जब आप जन्नता की सेवा करने जाते हैं तो किस तरह के अनुभावों का आपको सामना करना पड़ता है जब आप आम लोगों के बीच होते हैं तो कई बार उनका काम करते हुए नाराजगी सहिख़ी भी झ्हेलने क्षे अरागी होती ते त Kansas हम आप ए सामने या Dir्म कर छोंगर हो ठूंगर होती ऊव economies सब ranging तो जितना किसे व्ह nom से बुलते से निसका हम नरभल उते तो अपने आप उन्या एजाता है कि आपने की तो आप थोड़ी दिरणी रखें यह हो जाए गा मेरा करता हूं ऐसको शुचाना पड़ता है उसके सर प्रकिरणों ऐसको खंबे प्रकिर व जब आता है तो एक तुफान की दरा हुझताहUS जब जाता है तो वह असकर वह आ जाता है वोई नेता हो की खाचे दोनी चाहिए नाराण जी जिस तरीके से बता रहे हैं कि अगर जनता नाराजगी भी जाहिर करती है तो एक अच्छा नेता वही है जो उनकी नाराजगी को भी सम्हाल सके समझा बुजा सके और उनको धैर्य देकर वापस अपने घर बेच सके एक चोटे से ब्रेक के लिए रुकना है नाराण जी से बाच्चीत हो रही है परिवार कितना सहयोग करता है नाराण जी को ये जानेंगे हम एक चोटे से ब्रेक के बादाद किसान बीमा कराए प्रधान मंतरी फसल बीमा योजना से हर किसान मुस्काए किशी और किसान का ल्यान मंतरा ले द्वारा किसान हित में जारी सेल्फी विद हमारे निताजी डॉट कॉम जी आप रेके बाद एक बार फिर आप सभी का स्वागत है हमारे साथ अम्डरेली के सांसद नराइन जी मौझूद हैं जिनसे हम लगातार बाचीत कर रहे हैं अब बारी है परिवार के बारे में जानने की नराइन जी जिस तरीके से राजमिती में हम आ जाते हैं उसके बाद व्यस्तता इतनी जादा हो जाती है कितना परिवार को वक्त दे पाते हैं? कितना समय निकाल पाते हैं? राजमिती एम सरकार और पाल्टि के कार्यक्रम में और लोगों की सेवा में सलते के साथ परिवार को ज्यादा समय नहीं दे पाते हैं, लेकिन मेरा परिवार मुझे जानता है, मुझे समझता है, कि मैंने राजनिती लोगों की श्यवा के लिए जोट की है, इसलिए मेरा परिवार मुझे पूरी पूरे तरह के से समर्थन करता है, और मेरे छोटे छोटे जो मेरा पोता है, मेरी पोती है, मेरा बेटा है, मेरे बेटे की बहु है, इस सब मुझे पूरा समर्दन करते हैं, इसलिए मेरा परिवार भी इतना खूश है और मुझे पूरे दिन की थकान, पूरी थकान निकल जाती है, घर आते हैं. आपके परिवार के जो सदसे हैं, जैसा कि आप बता रहे हैं, लंबा चड़ा परिवार है, बहुत सारे लोग हैं, आपके जो द्यानिक कारे होते हैं, उसमें कितना सही योग उनका मिलता है और क्या-क्या सही योग मिलता है? मेरे परिवार के सभी सदिश्यों मेरी राधनिती कारियों में पूरे मन चे मदद करते हैं, और मेरी धर्मपत्नी संसत के सभी सत्रों मेरे साथ ही रहते हैं, ये एक बढ़ी अची बात है, मेरे साथ ही रहते हैं, और मेरा उसला बढ़ाती रहते हैं, और मेरे परिवार के सभी सब्सक्uard vůzी कारीकरते हो, जाने भाले सब्सक्राइब marketing कार्य करता हो, जाने चाहिज चाहिव और उन्हीं हो जाकता है, जो भी कार्य करता है, जघ रहे चाहिज डिप Nu जा सकता है. जैसे हमारा परिवार पारिवारिक और फेंशा, तो हमारे घर के अंदर आकर कुद आपकछे खाना खा लेते हैं. सब मुझे इतना हमारा सधेयो करती है बिलकुल परिवार का सभी होता है तो काम और अच्छा होता है राजनीती में आने के बाद आपकी जो व्यक्तिकत पारिवारी जो या समाजिक जो जिन्दगी है उसमें कितना बदलाव हुआ पहले आप किस तरीके से थे बाद में बदलाव किस तरी है कि राजनिती में आने से व्यक्तिगत और सामाजिक कारिय में ज्यादा समय नहीं दे रहे हैं पाता हूं लेकिन इतना समय निकाल लेता हूं कि मेरे व्यक्तिगत हैं सामाजिक कारिय में स को मैं तो नहीं समझता हूँ कि कितना भी काम हो आज हमारा प्रभान मंतरी जो की कर रहे उससे ज्यादा तOL तेस्ट में किसी ठेंसरे को कोई हैं वारे प्राइम के लिए इस ज्यादा काम किसी के पास पतो है फिर भी वो धना जो है उनसें पता को सबस्क्राइम होrid Volt किस तरीकी की दिन्चर्या आपकी होती है अगर देखा जाए डेली रूटीन में सुबह से चेत्र के लोगों से मिलना जुन में सब बजे से और उसके बाद में अपने चेत्र में दोहरे पर निकल जाता हूं अपने जानने का फ्रयाश करता हूं इन सब कारियों में कब दिन डिजय जाता हूं पता है बुकर हो जाती है में रात रात बारा बच जयता फिर भी नहीं पता जोता ऑर शंशत्र कि दोड़ान दिल्ली आते हैं और सनु रवी को तो मैं हर अज आफ़ी चाल सेली मैं दूसराट्र मैं अधिक मुझे ऐसा नहीं लगा कि मैं साटडेशन्दे और सनु रवी में दिल्ली मेरा हूं कि अपने सर्हें जाता हो क्योंकि में ज आप से बत दिखाता हूं मैं थोटा डायरी रख रहता हूं जुआ ज Switzerland में पूरा करिक्रम जाता है इसमें बध्या कारिक्रम का किस ताहिम में कह जाना है इसमें इसमें लिख लेता हूं पूरा वक्त पूरी तरह से जनता हूँ पूरा में सेडिल पूरा बना की रखता हूँ अज मेरी पाँस साल में डिस्टिक पंचाइट के प्रेशिडेंट रहा हूँ इस देश की 538 पंचायद है 538 और 2008 में Congress की UPA की गवर्मेंट थी UPA1 उस गवर्मेंट में मुझे इस देश की तीसरे नंबर का काम मैंने किया मैंने अपने जिस्ट्रम में बिल्कुर जिस्टिक पंचायद का प्रेसिडेंट का तो उसका मुझे जो सन्मान किया था कॉंग्रिस की गवर्मेंट ने दोजर आठ में बिल्कुल यानि विपक्ष का ऐसा कुछ प्रभाव नहीं रहा आप काम करते रहे हैं तो कॉंगरिस की सरकार थी उसी मेरा सन्मान किया था कि यह देश की पांट-सो आरतीस में तीसरे कंप इमें इस्टिक पंचायत लाया था क्यूंकि डिस्टिक पंचायत में बाइस से ज्यादा यूजने शलती है अलग अलग विभाग की जी इन में से एक भी पैसा लेक नहीं जान पंचायत थी इसमें से फ्रस्ट आई थी और तो नर्मरभाय ने तब मेरे हमारे तत्कारिन मुक्यों मंत्री गुजरा था तो उसने भी मुझे सन्मानित किया था बिल्कुल शायद 2009 में मेरे को लोकसभाई की टिके जनता आपको इतना पसंद करती है कि दूसरा मौका भी आ पड़ जाता है एक चोटा से ब्रेक के लिए हमें और रुकना है लगातार बात्चीट जारी है चल चल रहे साथी चल रहे बंदू चल रहे साथी चल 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 करनी है अब हमें पहल पहतर होगा देश का कल एकड़ नई पशा एकड़ पहल एक ड़िज़ऑ एकड़ परसे होगा क्या दादी music अब कालाबाजारी रुक जाएगी अबमा एक ड़िऽबा ऑंसे होगा क्या दादी से जुड़े और देश निर्मान में हाथ बटाएं अपना धन पाओ जन धन बचाओ हम साथ चलें मिल के चलें और मिल करके हम देश को आगे पहले पेट्रोले मंत्राले द्वारा जन हित में चारी स्वागत एक बार फिर आप सभी का सेलफी विथ हमारे निताजी.com नराण जी हमारे साथ मौझूद हैं अमरेली से सांसद हैं और लगातार बाचीत हो रही है बड़ा संघर्ष रहा है जीवन में इनके लेकिन उसके बावजूद भी जब जनता के बीच जाते हैं तो जनता के हो जाते हैं बिलकुर उनसे बाचीत आगे बढ़ाते हैं नरेंट जी अक्सर यह आरोप लगते हैं या इन दिनों अगर देखा जाए तो राजनिती का स्तर जो है वो बहुत जादा गिरता चला जा रहा है आपके क्या विचार है बहुत तो आप सही सवाल किया है राजनिती में अपने आर्थिक स्वार्त के लिए और बिजनेस के लिए आते हैं और उसका इस्तमाल करते हैं और हमें खुछी इस बात की है मुझे कि मैं उसी जो नरेंद्रभाय की गवर्मेंट चेंट्रल में है और यह वड़ा प्रदान है उसकी टीम में मैं एंपी हूँ बिलकुर बहुत से कम लोगों को यह उन्मीद होती है कि नरेंद्रभाय की टीम में काम करना आज भारती जंता पाल्टी नरेंद्रभाय के नेत्रूतों में जो हम काम कर रहे हैं आप देखें नरेंद्रभाय 12 साल तक गुजरात के मुख्य मंत्री रहे उसके बाद आप ढ़ाई साल से अब देखें केंद्री की सवकार बारा साल गुजरात में और ढ़ाई साल चेंटर में एक भी एंपी या सरकार के मंत्री पे या हमारे बढ़ापदान के हमारी सरकार पे एक बीजिशन नहीं लगा है विपक्ष ने कभी भी कोई एलीकिस निए ब्रस्टाचार हुआ या कि मीडिया वाले भी नहीं बूल सके बिल्कुल दोजार नौ से दोजार सुदा तक में था विपे टू गवर्मेंट में आपको भी पता है कि हर लिया दीन और हर लिया कोभान निक एक स्कैम निकल के आता एक गयम कोई निकलता था आज भी आज ढ़ाई साल के बाद भी अगर इसके कोभान आज भी निकल रहे हैं लेकिन बिजेपी गवर्मेंट के नरंद्रभायत के नेत्रुद में एक भी कोभान एक भी गोटाले आज भी नहीं हुआ है अगर ऐसी सरकार सले तो रादनीती का स्तर अपने आप उपर आ जाएगा नरंद्र जी आपको क्या लगता है अगर एक आदर्ष नेता है तो उसके भीतर क्या गुण होने चाहिए एक आदमी के लिए हम ये पूछते हैं कि अगर एक आदर्ष नेता हम बना रहे हैं तो उसके लिए क्या गुण हो कि मेरे इसाब से आदर्ष नेता यानी नेता को जो भी जिम्मेदारी मिले उसे नियाय देए उसका पुरा समे देए लोगों की बात सुनने का धिरजो और लोगों की समिष्चा हो अहल करने की बुद्धी मता हो कि अपने अभी प्राइब एगर कोई कि बात करें तो उसे सुनने में उसको सहन करने की या उसको बहन करने की जानिए अगर आलोचना कर रहा है तो उसे सहन करें सविकार करें बिल्कुत उसमता होने चाहिए कि और त्विर्ट मिनने शक्ति होने चाहिए कोई भी डिसिजन लेना है तो मैं देखता हूँ मैं करता हूँ मैं सोटा हूँ अश्वाशन नहों ऐसा नहीं अगर जो कोई सही काम है अगर कोई कारिय करता हूँ या कोई आम जंता हो कोई भी इस्यू लेकर अपने पास आए जंनी इभाग को जो भी घ्धिकारे को ये लागू होता है उन्टके सामने उसको फोन करकि बोलना जिए काम ये अदमे को में भीजता हूं ये काम करना कितने दिन में होता है वह उसको ये अंधाया लगता है कि ने ने हमें फोन कर दिया हमारा काम 100% हो जाएगा यह विश्वास तो सामने वाले में होना ही चाहिए बिलकुल जानी यह नेता के आधर्शनेता वही होंगे और दुश्वादर्शनेता उसको भी बोलते हैं जब हम उट मांगने जाते हैं हम आज जोडते हैं हमारे सेरे पे तो आदमे को कभी कोई दिकत नहीं पड़ती जनता के बीच इसलिए इतने लोगप्री है क्योंकि जमीन से जुड़े हुए नेता हैं और लोगों के बीच हमेशा जाकर उनसे बाचीत करते हैं और उनकी समस्याओं को सुनते हैं नराण जी राजनीती पर हम बात कर रहे थे अगला सवाल आपसे ये है कि राजनीती का जो स्तर इन दिनों गिर रहा है या जो स्तर नीचे जा रहा है भाशा को लेकर एक दूसरे के आकशेप को लेकर क्या आपको लगता है कि जो वर्तमान में राजनितिकी हैं जो नेता हैं वो ही इसके लिए जिम्मधार है आजकल हो रही राजनितिक के स्थर के बारे में वर्तमान के सदिशों को जिम्मधार नहीं ठेरा जाज़कता मैं मेरे इसाब से कि देश की आजादी के बाद गास सतर साल हुआ अपने हमारी आजादी में लिया उन शतरवा साल चल रहा है है सब्धेश जाज़ कॉन है आप बता हैं तो अलबेश्राज्ट शाल तक लिमारे देश देश में एल्गेस ने साट इसाल किया यह तो पहर यह काम किया तो अज्डेस काल्टी के शासन जो किया तो अढ़ एक हमारे सरकार अवी तो एटाई साल हुई आप जानते हैं जो भी शिषुवजन खराब किया है, जो राजनिती का स्थर मिचे गिराया है, जो भी किया है, वो किसने किया है, आप ही मुझे जवब दीजे, मैं मैं जवब में दे रहा हूं, आप जवब दीजे, इस 30 साल में हमारा तो हमें तो अधाई साल से यह आये सत्ता में, आज तक क कि लोगों का विश्वाश, जो फेलड रहा है, वो किस पर किस तर किन लाया है, जिसका जादा हिस्था माना जाता है, यह कॉंग्रेस पार्टी शाचन किया, और लोगों ने खुथ को फाहिदे के लिए, आर्थिक्सार्थ के लिए, राजनिती का स्थर मिचे लाए है, कॉं आपका विचार हो कि युवा जो की राजनिती से बहुत भागता है अगर युवा या साफ छवी के लोग राजनिती में आना चाहते हैं तो उनके लिए आपके क्या प्रयास होंगे, क्या आप करना चाहेंगे। हैं युवा यजो की थित्क्ने को समझने की संता रख दें ज APIs Bueno, अइसे लोगो को राजनिती में लाना चाहें और तो जात पात चंप्रदाय आदार पर राजनिती के लिए लोगों का सेहन नहीं होना चाहिए और दूसरा अच्छे हुआ वर्ग को राजनिती में आएंगे तो देश का विकाच होगा और लोगों को जो हमने अगले अगभी बोला कि राजनिती का स्थर निचे क्यों जा रहा है तो इससे अगर राजनिती में सही हुआ वर्ग आएंगे तो अपने आप राजनिती का स्थ सुधार आजाएगा आज तुम्हारे हाथ के पराठो ने तो मा की याद दिला दी और लेकर आती हूँ हमारा इराद है यह है कि अगर आप एक सिलिंडर छोड़ते हो तो मैं वो सिलिंडर उस घर को देना चाहता हूँ जिसमें लकडी का चुला है और जिसके कारण पॉलूशन होता है अचानक क्यों? मैंने अपनी माँ को लकडिया चुनते हुए देखा है मेरे लिए खाना बनाते हुए दुए में अपनी आखे जलाते हुए देखा है मेरे गिव इट अप करने से उन कई माओ को गैस कनेक्शन मिलेगा जो आज भी लकडि के चुले पर खाना बनाती है आप भी अपनी सबसीडी छोडने के लिए www.mylpg.in या www.giveitup.in पर लॉग इन करें पेट्रोलियम एवं प्राकृतिक गैस मंत्रा लैद्वारा जनहित में जारी एक बार फिर आप सभी का स्वागत है युवाओं को जिस तरीके से प्रोचसाहित कर रहे हैं जनता के बीच जिस तरीके जाते हैं इसलिए भी शायद दूसरा मौका जनता ने इने दिया है और इतने पॉपुलर हैं इतने प्रशंचक हैं लोगों के बीच के नराएंड जी अगला सवाल अब भारती जनता पार्टी से जुड़ा हुआ है जिस तरीके से आप बीच में कहई रहे थे कि मुझे भारती जनता पार्टी की विचारधारा बहुत पसंद आई राजनीती के साथ जब जुड़ने की बात हुई तो नारायंड जी ने भारती जंदा पार्टी को क्यों चुना? यानि पसंदीदा पार्टी और भी हो सकती भारती जंदा पार्टी ही क्यों? मैं जब युवावस्ता से में राजनिती को थोड़ा सम्मझने लगा और मुझे थोड़ी जानकारी मिली तो युवावस्ता से में कॉंग्रेस पाल्टी की नहीतियों का गुरूद करता रहा हूँ पहले सी मेरे माइंड में क्या है कुछ मुझे पता नहीं लेकिन मुझे का में गुरूद करता रहा हूं जिस तरह कॉंग्रेस में देश में और राजयों में लोगों की अपेक्षाओं को और उसकी लागनेों को उसके मताबिक शासन कभी नहीं किया है कि उसमें मैं नाराग्ता और बुखी ता उसी समय से में जंशन से और जंशक का सम्रफ्टिक और राजनिती से जुड़ा तब से जंशन के साथ और राष्टिक सम्सिर के सब मेरी विचारदारा सक्री हुई है तो मैं आरेसेस के साथ जुड़ा हूँ मैं आरेसेस के सभी वर्गों में भी गया हूं और जंशन भारती जंता पालते ता उन्नीसों से आई अटल बियारी आख जया थाजनाज की लेकिन जंशन की जिस अमिता नाइन्टी लिश्जानच पॉड़ और हूं जो पहलाँ ऑन जी सेमने भारती जंता पाल्थी य्dom से जुड़ाखा हूँ Спशी लाना अमारे गुदुराद के कि ठदेश ज्यक्ते और उस ताहर आम से में भारती जंता प और गुजरात में तो आपको पता है कि गुजरात में तो कॉंग्रेज़ और भारती जंदा पार्टी दो ही बड़ी पार्टी है जी भारती जंदा पार्टी से जुड़े रहे ये एक बहुत अच्छी बात आपने कही कि आपको विचारधारा पसंदी तो आपने उनका चैन कि अगर भारती जंदा पार्टी की बात करें, तो दूसरी पार्टीों से कैसे ये बहतर पार्टी है अपने आप में? हितने और लोगों के केंदर में रखकर किया जाता है और राष्टे के पती वफादारी देश और दुनियों में सर्वस्टेट बनाने के लिए बात भाजपा कोई पैला एक लक्षरा है और भाजपा ने सत्ता में लाएं कि कभी भी अपने मुखने चिद्धानतों कभी हो नही हमें सभलता ना मिलें तो हमें रास्ता बदलना शाहिए शिद्धानत नहीं है यह बड़ी अच्छी बात आपने कई पेड़ भी पेड़ भी अपने पत्तों बदलते हैं जड़ नहीं बदलते हैं बहुत सटीक उधारन नाराइंट जी ने दिया है और शायद इसी प्रोत होने के साथ ही वो भारती जंता पार्टी के साथ जुड़े हैं और भारती जंता पार्टी उनकी पसंदीदा पार्टी रही है चालीस साल से लगबग साथ दे रहे हैं बारती जंता पार्टी का और लोगों के बीच में है एक चोटा से ब्रेक के लिए हमें और यहां बहुत ही कम त्रीमियम पे पूरी हो भर पाई फसल भी मित रहे क्या काई के बाद भी भाई हाँ, रिनी या अरिनी अब हर किसान लाब उठा एक मोसं कदर है सब किसान भी मा कराए प्रदान मंत्री फसल भी मा योजना से हर किसान मुस्काए किसी और किसान का ल्याण मंत्राले द्वारा किसान हित में जारी एक बर फिर आप सभी का स्वागत है Selfie with हमारे निताजी.com अमरेली के सांसद जो भारती जनता पार्टी से सांसद है और इस वक्त हमारे साथ मौजूद है उनसे तमाम बाचीत हो रही है बहुत ही सटीक जवाब वो अपनी तमाम सवालों का दे रहे है इसलिए भी क्योंकि अनुभव बोलता है कहते हैं इतने सालों से राज्मिती में है नाराण जी इसलिए उनका अनुभव शायद उनको यहां तक लिए आया है नाराण जी आपका जो गुजरात का छेतर है अम्रेली वो भोगोलिक रूप से या आर्थिक रूप से उसकी संग्रशना कैसी है वो कैसा है मैं गुजरात के अम्रेली जिल्ले का सांसत के तोर पर प्रतिन इध्रत करता हूँ जयादातर अरिया के से जुड़ा हुआ है मेरे जिल्ये का 70 प्रशीस जयादा लोग ख्यूती पे इंडिर्भर है आप और उन को स्ट कंपणि everyya बस जएदा में चित्र में है को स्ट करके पिपाओप पॉट काफी अच्छी कमपनी आई वहां जो तो अमारे जिस्टिक में ज्यादा तरफ जो कुम्मिटी है इंने से पटेल वर्थ ज्यादा है जैसे में भी पटेली हूं और सबसे पहला तो मैं एक अगाओं कि गुजरात के सबसे पहले मुख्य मंत्री मेरे जिस्टिक के जिवराज मेता वही हमारी जिल्ले का प्रतिनी जित्व करता था और वही मुख्य मंत्री उसी जिस्टिक से में आता हूं और आज अगर में आपको बताओं तो मुरहरी बपु का नाम कदा आपने सूना है वो मेरे वटर है प्रमीजबे उज्ञा जो भी एक कथागार है वो भी मेरे वटर है तो ऐसे जो बड़े लोगे जो संथ है वो भी मेरे चेत्र में है कि अमयरे उनके बहुत सारे प्रशंशक हैं उनके अन्य आया है तो भी सब हमारे कार्यकता है और उस ते जूले और मैं तो अरबार महाँ जाता हूँ जो मुरारी बापको के निवास अंटल गाजड़ा है वो मेरे चित्र में पड़ता है अम्रेली में आपके प्रशंशक बहुत जारे हैं और उनके अनुयाई अगर प्रशंशक हुए उनके तो वो अप्रतेश रूप से आपके प्रशंशक है पट और लोकसभा सांसद पिछले धाई सालों में आपके अपने कशेत्र को लेकर क्या कुछ काम किया है क्या कुछ उपलब्धिया रही है इससे पहले में ने आगे बताये आपको कि हमारी 70 साल की आजादी में कॉंग्रिस नहीं चाषन किया इस देश पे जबसे हमारी गवर्मेंट आई दाई साल से, मैं दोजार नव से दोजार सवदा तक MP था लेकिन सरकार कॉंग्रिस की थी, UP2 गवर्मेंट थी, उसमें तो हम कुछ काम करवा ही नहीं सकते थे, हम जानते थे किसमें हमारा कोई काम होने वाला ही नहीं, लेकिन इस दाई साल में जो आप बात करती है तो मैं इतना जावे से कह सकता हूं कि जो आजादी के बाद जो मेरे चेत्र में काम नहीं में कर सका हूं, वो धाई साल में कर सका हूं, पिछले उन्मी सो बाहरा से दोजार सोला, एक सो चार चाल में हमारे वां रेल की पत्ती लगी थी, वो बिटर का है, अभी काम चालू करवाया है, चार चो करोड़ रुप्य का पिछले बजेट में मंजूरी मिली और काम चालू हो गया, दूसरा मेरे चेत्र में बहुत चैसे फातक थे जो सो साल से पूरा नहीं थे, उसको भी सोड़ा करवाने का काम अभी चालू है, कही तीन चार पात में लेक्षे vino में खास कर के क्युकिन के दरिच चैत्र होता है कि ग diligवाव में ली चैत्र में कोई व्यवस्टा नहीं जो लेज साथ बाहत कम होती है, तो मैं दजबरा चैत्र में सोला लाइट लाइड लगाए पूरा पूरे 900 गाउन है और नहें चैत्र में जादाओ से सब्सक्राइब ज़्य के दिए जब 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 आरुग्या पर इतना ही मैंने ध्यान दिया है यह पिछले धाई सालों में जो काम किया वो आपने किया अपने किशेत्र के लिए 2019 में अब आम चुनाव होंगे नराण जी क्या कुछ वरियता अभी है आपके अपने किशेत्र में काम करने के लिए क्या कुछ अभी और करना है 2019 तर अभी मेरा काम तो बहुत है मेरी के जो मेरे शेत्र में मेरे अभी दारी विचाव दर्जुनागर जो रेलवे लाईन है अभी वह वी मेटर गैज में उसका वी प्रोड गैज में कन्वजन कना है अमरे जिल्या जो एक इतिया अघर जिल्या है और जिल्ले में ज्यादातर लोग खेती करते उसके बाद अगर समय बसा तो डायमंड कर लेके हीरे के वेवसाय में जुड़े रहते हैं इसलिए अमरी में ज्यादा से ज्यादा इंडुस्ट्री लाने का मेरा विचार है और उससे रोजगारी मिले वहां के युवाओ को और अ इसलिए मुझे मेरे डिस्टिक में सेंटर स्कूल भी लाने का बहुत ची विचार है और मेरे चित्र जो चुरत से जुड़े हुए हमरे लिए डिस्टिक के लोग तो वहां सुरत से मौवा की ट्रेन एक विकली चलती है उसके लिए मुझे रोजाना पर्डे ओ ट्रेन हो जा होग से कम से कम रोज की दाइसों से लगजरी बस सूरत जाती है और वापसाती है और भू में एक टिकिट का 500 रुए लेती हो चैन में उसका भाड़ा भी सस्ता लोगों को हो जाए गा इसलिए मेरे कोई चुरत महुआ ट्रेन को रोजाना करना है और दूसरा मेरे चेत्र है आया में सब्स्टोभवरी किना सॉन्यूलि किना सबक्री किना सब्से जयादी मेरे चैत्र में और कास्कर करके गुजरात राdrum चैत्र मेंहें 11.930 walking का यह कॉष्टल अट स enacted 50.104 Travel technique किर देश में सब्सी जयादा और 60 400로, इसमे सब्से जयादा मेरे चैत्र में हैं तो कोस्टल अरिये का जितना हो से के विकास कि इतना विकास आगे बढ़ाना है कि सेंटर गवर्मेंट ने कुछ दिन पहले तो डिकलेशन किया कि को स्टल अरिये को एकोनोमिक जोन के रूप में उसको डेवलोप किया जाएगा तो हमारे गुजरात में लगबग पुर ज्यादा उसका फाइदा मिलेगा चाओद है हमारे टोटल गुजरात की 33 दिस्टिक है इनमें से 14 दिस्टिक तो एक उस्टल अरिये में आती है वहां का डेवलोपमेंट जादा जरूरी है कम से कम 40 परसंट गुजरात में इसका डेवलोपमेंट एकोनोमिक जो आजा होगा तो बहुत बड़ा फाइदा होगा और अमारे प्रद्यान मंत्री का जो मेकिन इंडिया का जो सफना है वो भी उसमें सफन हो जाएगा तब हो जाएगा बिल्कुल यानि नराण जी की जो तयारियां है अपने क्षेत्र को लेकर जो वरियता है काम को लेकर वो बहुत जादा है इसलिए भी शायद ये जनता के बीच में इतने लोगपरी हैं पसंदीदा है क्योंकि सिर्फ और सिर्फ जनता के बारे में सोचते है एक और चोटा सा ब्रेक के लिए हां रुकना है कारिकरम के अंतिम चरन में हम होँगे और नराण जी से जानेंगे कि नरींदर मोदी जी जो PM नरींदर मोदी है उनका इनके जीवन में क्या असर है और किस तरीके की प्रेड़ना है चोटा सा ब्रेक फोरम लॉट रहे आईए गांधी जी के दिखाई रास्ते पर चले और एक स्वच भारत की रचना करें स्वच भारत एक कदम स्वच ता की ओर आगे बढ़ने से कोई नहीं रोग सकता 2014 से लेकर अब तक अगर पिछले दो वर्षों में बात की जाए तो जो केंद्र सरकार काम कर रही है या जो केंद्र सरकार ने काम किया है उन कामों का विशलेशन अगर आपको करना हो तो कैसे करेंगे जो सरकार ने काम किया हूँ आप जानती है कि जंदन यूजना सबसे इस देश की महतों की यूजना जो फसीज कोड़ से ज्यादा खाता देश में खुले और बहुतेर हज़ार कोड़ से ज्यादा इसमें डिपोजिट आई और स्वच भारत आज हम जाप देखते मैं तो पि डिखता है हमें मैसुश होता है कि मेरा भारत पश होने होता लोक करूं हो है अब मैसुश होता है और अ और प्ग्सशेश को में जो इस देश के प्रदान मंत्री को एक पता नहीं था अग फ़िछन से नरंद्रबरन एक अपील कि जो आज व्यक्ति सुखी संपत है, सक्षम है, जो अपने आपको अपने गेश सिलिंडर की सब्सीडी छोड़ दे, एक अपिल से एक करूड से ज्यादा लोगों ने सब्सीडी छोड़ दी, आज उसका फाइदा हम पूरे देश में देख रहे हैं, खास करके मैं अपने चेत में कितने परिवारों को फाइदा मिलने वाला है, मेरे चेत्र में सत्तरह हजार लोगों को ये फाइदा मिलेगा, कैस के लेक्शन, उजवला योजना से, ये सब ये उपलुद्या है, और सभी योजना के लोगों तक लाप पहुचाने के उसके लिए सरकार की और से, सभी ए और लोगों को ये एशास हो रहा है कि सरकार कुछ काम कर भी है, पहले ये कॉंग्रेश वाले बोलते थे, दूसरी पाल्टी वाले बोलते थे, कि ये सरकार तो उद्योगपती की है, ये सरकार तो पैसे वालों की है, लेकिन 16-17 का बजीट जब आया, तो पता चला कि ये सरका सरकार उद्योगपती की नहीं है, कोई पैसे वाली की नहीं है, ये सरकार है, गाउं, गरीब और किसान की, गरीबों की सरकार है, किसानों की सरकार है, और गाउंवालों की सरकार है, ये सरकार में साबित कर दिया, तो इस सभी पाल्टी ने बोलती बंध हो गई, जिस तरीके से सरकार की तारीफ आप कर रहे हैं सरकार का नेत्रित्व कर रहे हैं नरेंदर मोदी जी मोदी जी का जो जीवन है उनके नेत्रित्व में किस तरीकी की चीजें आपको सीखने मिली हैं और क्योंकि कहते हैं कि बहुत अनुशाशन प्री हैं बहुत परिश्रमी हैं 18 गंटे 19 गं जिस तरीके से उनकी दिनचरया है या उनका रूटीन है मोरी जिस तरह काम करते हैं और जिस तरह उनकी दिनचरया है उसे उम्हें पेहिसा जाधा से जैदा समय कि लोगों की शेवा के लिए देना है और देश के आगे बढ़ाने के लिए उसको काम करना है जी और जो भी काम करना है ओज सम्भागति हुटते हैं और सभी प्रयास कने के बाउजूद दे उसमें सफलता मिलने छहीं क师騙 जने वाथ जीस से काम कर रहे तु कि उसके सेरेप उसके ससरीं पे कई आप ठकान ने दिखती है कभी हो वैसे एक रोनग बरकरा रहती हैं फिल रते हैं हु में उसी तरह गुद क हम मैं अगर काम सही pomoc हम भुआले में बीघ्च काम करें तो कभी ठकान होती निए और नero कि इतने सालों से प्लिटिक्स में हूँ लेकिन मैं मैं कभी इसा बुछा कि आद लेहा वा都में फुषरी दिन नहीं थक जाते हैं तो इस दोल वा अर्ट आट सो आथ बजह निकलता हूं और आपको बारा एक बुजे तक में घर पर आता हो तो मुझे कपी ऐसा नहीं होता है जा थक गया हूं यह प्रेणना यू कहें कि अधर शूरता हूं लिए यह प्रेणना विए आपके साथ बहुतों के लिए प्रेणना का श्रोथ है आपिए मोदी, इस कारिक्रम का अन्धिम सवाल आपसे है, बतौर सांसद जिस तरीकी केंद्र सरकार चल रही है या जो नित्रित्व सरकार कर रही है, अगर एक सांसद के तोर पर या एक आम आदमी के तोर पर आपको नंबर देना हो एक से दस के बीच में, तो आख्लन क्या कर इस समय केंज्डरे कि सरकार में जो नदरबाई नदर्वाय मोदी के नेत्रूत निजय जो चल रही है और शर्कार को बतर बद भातपा को सांसद देश के विकास के सबंद्द में अगर जो तो मुझे को जब नंबर देना है तो में तौड पूरा दस नंबर नदरबाई को इस देश के हित में राष्टर के हित में अगर आप पुछोगी तो वही बोलेगा कि नहीं सरकार को 10% ही देना है बहुत सारी शुब कामना है नाराइंट जी आपको जिस तरीके से जनता के बीच में आप जाते हैं काम करते हैं उतनी विस्तता के बीच आपने हमारे लिए वक्त निकाला बहुत शुक्त नाराइंट जी से हम बाचीत कर रहे थे और बहुत ही सरल और जमीनी स्तर के नेता हैं और लोगों के बीच में जाते हैं इसलिए शायद इतने लोगप्रियों भी हैं आज किस कारिकरम में फिलहाल इतना ही अगले हफते एक और नए चेहरे से आपकी कराएंगे मुलाकार फिलहाल नमस्कार